फिर देखेंगे यहाँ पे मेथड्स की बात की जाए तो स्ट्रिंग के अंदर देखेंगे तो काफ़ी मेथड्स यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है ना? बहुत सारे मेथड्स अवेलेबल यहाँ पे देखेंगे। आ, कुछ मेथड्स की हम लोग बात कर लेते हैं अभी के लिए। जैसे यहाँ पे देखिए एक मैंने मेथड डिफाइन किया हुआ है कैपिटलाइज से, तो मैंने ए डिफाइन कर लिया हुआ है और मेथड कैसे यूज़ करता है आपको पहले से आइडिया है। ऑब्जेक्ट हो गया ए, ए डॉट और यहाँ पे मेथड नेम क्या हो गया कैपिटलाइज, और यहाँ पे एक वैल्यू वापस करेगा और जो भी वैल्यू वापस कर रहा है मैंने उसको डिस्प्ले कर लिया हुआ प्रिंट का हेल्प लेते हुए। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो फर्स्ट लेटर है उसको कैपिटल में कर दिया, लेकिन आप देखेंगे अपर वाला जो फंक्शन है यहाँ पे मेथड है तो उसने क्या किया है, जितने भी लेटर थे सारे को यहाँ पे कर दिया है अपर केस में। तो एक और मेथड हो गया इस तरीके से। और एक काफ़ी इंपॉर्टेंट मेथड आता है जिसको हम लोग बोलते हैं format method. तो format method क्या करता है एक्चुअल में कि कोई स्ट्रिंग वैल्यू है, स्ट्रिंग के बीच में अगर कोई वैल्यू इंसर्ट करना है तो हम लोग वहाँ पे यूज़ करते हैं फॉर्मेट का। तो देखिए किस तरीके से करते हैं, एक बार मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। तो सपोज मैंने यहाँ पर दो वैल्यू लिया यूजर से, एन वन और एन टू, और देखिए मैं यहाँ पे एक स्ट्रिंग बना रहा हूँ ए नाम से, और मैं ऐसा बोल रहा हूँ the value of N one is, और हम लोग क्या चाहते हैं कि जो एन वन का वैल्यू है यहाँ पे आ जाए। तो फॉर्मेट कैसे यूज़ करते हैं ध्यान रखना, यहाँ पे curly bracket open curly bracket close, यहाँ पे एक वैल्यू आने वाला है। इसी तरीके से the value of N two is, और यहाँ पे सेकेंड वैल्यू आने वाला है। अब वैल्यू कैसे आएगा, लास्ट में लोग यहाँ पे डॉट, तो एक तरीके से क्या हो गया, ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया, ऑब्जेक्ट डॉट मेथड नेम क्या हो गया फॉर्मेट, और हम लोग यहाँ पे डाल देंगे एन वन और एन टू। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो हमारा फर्स्ट रहेगा इसके प्लेस पे आ जाएगा एन वन और यहाँ पे आ जाएगा एन टू, और एन वन एन टू क्या है जो कि यहाँ पे यूजर ने दिया रहेगा वो हो गया एन वन और एन टू का वैल्यू। तो देखिए अभी के लिए हम लोग यहाँ पे इसको प्रिंट भी कर लेते हैं ए को, और मैं वापस से इसको रन करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे एन वन के लिए मैंने ट्वेल्व लिख लिया है और एन टू के लिए मैंने यहाँ पे फोर्टीन लिखा हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एन वन के लिए यहाँ पे देखो जो कर्ली ब्रैकेट दिया था मैंने ये आ चुका है ट्वेल्व और यहाँ पे आ चुका है फोर्टीन इस तरीके से। और आप यहाँ पे देखिए साथ में आप इस तरीके से भी लिख सकते थे। देखिए मैं यहाँ पे सेमी कोट को कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे आप इंडेक्स का भी इस्तेमाल कर सकते थे वन जीरो। तो जीरो का मतलब क्या है कि जो यहाँ पे जीरो इंडेक्स पर है, देखिए यहाँ पे ये जीरो इंडेक्स एन वन का है, तो एन वन का वैल्यू यहाँ पे आएगा, ध्यान रखिए यहाँ पे आएगा, ठीक है। एन टू का वैल्यू यहाँ पे आएगा वन पे, इसको बोलते हैं ना पोजीशन के हिसाब से आएगा। इसका हो गया जीरो पोजीशन, इसका हो गया वन पोजीशन ना। अगर हम बी प्रिंट करेंगे तो यहाँ पे जस्ट आपको उल्टा दिखाई देगा। यहाँ पे आप देखिए ऐसा भी कर सकते हैं, मैं यहाँ पे एन टू लिख देता हूँ, मैं यहाँ पे एन वन लिख देता हूँ, अभी ठीक हो गया। तो अभी आप देखेंगे मैंने यहाँ पे वापस से ट्वेल्व फिफ्टीन फोर्टीन दे दिया हुआ है। तो आप देखेंगे सिंपल यहाँ पे एन टू का वैल्यू इस तरीके से दिखाई दे रहा है। कुछ लोग देखिए यहाँ पे की का भी इस्तेमाल करते हैं, तो मैं वापस से सेम कॉपी कर लेता हूँ इसको। और यहाँ पे देखिए इंडेक्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं बल्कि की का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो सपोज देखिए मैं यहाँ पे एन टू बोल देता हूँ इसको और इसको बोल देता हूँ एन वन। तो भी जब यहाँ पे फॉर्मेट के लिए पास करेंगे तो यहाँ पे बोलेंगे ऐसा कि एन वन का वैल्यू एन वन के बराबर कर दो, या देखिए कन्फ्यूजन हो रहा है तो यहाँ पे आप दूसरा की ले ले सकते हैं। मैं इसको बोल देता हूँ ना की वन, की टू, इसको मैंने बोल दिया की टू, इसको बोल दिया मैंने की वन। अभी देखिए जो की वन है उसके अंदर हम लोग डालेंगे एन वन का वैल्यू और यहाँ पे डाल देंगे की टू के अंदर डाल देंगे हम लोग यहाँ पे एन टू का वैल्यू। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जो की वन का वैल्यू रहेगा एन वन आ गया बेसिकली, और यहाँ पे क्या आ जाएगा जो की टू का वैल्यू रहेगा एन टू का वैल्यू बेसिकली। तो अगर हम लोग यहाँ पे प्रिंट सी करेंगे तो भी आप देखेंगे कि सही तरीके से प्रिंट होके दिखाई देगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे सेम ले लिया वैल्यू और आप देखेंगे जो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे बिल्कुल वैसा ही आपको डिस्प्ले होके दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे फॉर्मेटिंग करते हैं यूजिंग format method. काफ़ी इंपॉर्टेंट मेथड है, काफ़ी बार आपको यूज़ होता दिखाई देगा। और एक और तरीका होता है फॉर्मेटिंग करने का, हम लोग यहाँ पे देखिए एफ का इस्तेमाल करते हैं। स्ट्रिंग स्टार्ट होने से पहले देखिए यहाँ पर एफ का इस्तेमाल करते हैं और जहाँ पर भी वैल्यू इंसर्ट करना है, जैसे यहाँ पे वैल्यू इंसर्ट करना है तो यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट और जस्ट कर्ली ब्रैकेट के अंदर हम लोग क्या कर लेते हैं, जो वेरिएबल नेम होता है उसको मेंशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे ए का वैल्यू आ जाएगा, यहाँ पे बी का वैल्यू आ जाएगा। तो देखो मैंने यहाँ पे प्रिंट सी किया हुआ है, तो इसके आगे देख रहे हैं आप जो कर्ली ब्रैकेट था वहाँ पे क्या आ चुका है, ए का वैल्यू यहाँ पे देखिए, और बी पे क्या आ चुका है यहाँ पे बी का वैल्यू, इस तरीके से। तो आप इस तरीके से भी यहाँ पे फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा ये भी तरीका होता है, काफ़ी लोग इसको भी इस्तेमाल करते हैं। फिर अपने पास देखिए यहाँ पर एक होता है split नाम का मेथड, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट मेथड है। ये क्या करता है बेसिकली, ये करता है split, नाम से ही मालूम चल रहा है, ये करता है split. तो देखिए अपने पास यहाँ पर एक स्ट्रिंग वैल्यू है। अब स्ट्रिंग वैल्यू को हमको करना है split, तो हम लोग क्या करेंगे, बोलेंगे देखिए भाई जो हमारा ए है स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट, उसके अंदर एक मेथड है split नाम का, उसका इस्तेमाल कर लिया जाए। तो ए हो गया object dot method name split, और मैंने यहाँ पे ब्रैकेट ओपन क्लोज कर दिया और मैं यहाँ पे बी के अंदर स्टोर कर दिया जो भी वैल्यू आ रहा है, ठीक है, जो भी वैल्यू आ रहा है यहाँ पे उसको बी के अंदर स्टोर कर दिया। और अभी आप बी को प्रिंट करके देखेंगे तो आपको देखिए इस तरीके से यहाँ पे split होकर दिखाई दे रहा है। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उसने किया क्या बेसिकली, जहाँ पर स्पेस है, देखिए यहाँ पर एक स्पेस है, यहाँ पर एक स्पेस है, तो वहाँ से उसने कर लिया split और इससे मिलेंगे तीन आइटम, एक दो तीन, और तीनों को उसने क्या किया एक लिस्ट के अंदर यहाँ पे डाल दिया देखिए, और लिस्ट के अंदर डाल के उसको वापस कर दिया, और जो भी वैल्यू वापस हुआ था मैंने वो बी के अंदर स्टोर किया हुआ था और मैंने यहाँ पे बी को प्रिंट किया हुआ था। अच्छा, काफ़ी बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। लेकिन आप ऐसा बोलेंगे कि देखिए जो यहाँ पे स्पेस से कर रहा है split, मुझको स्पेस से नहीं करना है, मुझसे किसी और करेक्टर से करना है। तो सपोज मुझको यहाँ पर एस से करना है, यहाँ से करना है मुझको split, तो आप कैसे करेंगे, तो यहाँ पे सिंपल आप पास कर दीजिए, जैसे यहाँ पे देखिए नीचे में किया गया है। तो ए डॉट split और मैंने इसके ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे एस को पास किया हुआ। अभी क्या होगा, जहाँ पर भी एस है, देखिए यहाँ पे एक एस हो गया, यहाँ पर एक एस हो गया, तो यहाँ से split कर देगा। अब की बार भी तीन आइटम है, लेकिन जो आइटम है वो थोड़ा सा अलग तरीके से आएगा। तो देखिए हम लोग यहाँ पे सी को एक बार डिस्प्ले करके देख लेते हैं, तो आप देखेंगे कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। तो ये हो गया अपना split method. फिर अपने पास देखिए यहाँ पे नेक्स्ट होता है join method. तो join क्या करता है, split का उल्टा करता है। तो अपने पास एक लिस्ट अवेलेबल है, देखिए इस तरीके से split क्या कर रहा था, एक लिस्ट वापस कर रहा था। अब ये देखिए जो लिस्ट है अपने पास अवेलेबल है। अब इसके जो भी आइटम है, आइटम देखेंगे सारे आइटम यहाँ पे स्ट्रिंग वैल्यू है ऑफकोर्स, अगर स्ट्रिंग वैल्यू नहीं रहेगा तो हम लोग उसको ज्वाइन नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे जो है स्ट्रिंग वैल्यू है सारे। अब इसको करना है join, तो देखिए कैसे इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जिससे join करना है इनको, इनको देखो दिस आ गए यहाँ पे, और किससे join करना है ना, इन, इनके बीच में रखना क्या है, तो जो भी रखना है, जैसे यहाँ पर लिखा गया स्पेस, तो स्पेस से join हो जाएंगे, तो बेसिकली this, और यहाँ पे बीच में आ जाएगा स्पेस, फिर यहाँ पे इज, वापस से स्पेस, फिर यहाँ पे पाइथन। तो इस तरीके से यहाँ पे हो जाएगा join. सबसे पहले हम लोग जिससे join करना है, फिर डॉट, फिर यहाँ पे join, और फिर यहाँ पे ए को पास करते हैं। ध्यान रखिए ए को हम लोग जो लिस्ट वैल्यू है वो join के अंदर पास करते हैं, और जो भी वैल्यू आया मैंने उसको वी के अंदर स्टोर कर दिया, और प्रिंट we करेंगे तो आप देखेंगे कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक ना। अब मान लीजिए कि आपको यहाँ पे बोल रहे हैं कि स्पेस join नहीं करना है, बल्कि मुझको यहाँ पे स्टार से join करना है, तो आप सिंपल बोल सकते हैं कि आप स्टार join कर लीजिए, तो देखेंगे उनके बीच में क्या आ जाएगा, स्टार आ जाएगा इस तरीके से। तो ये हो गया अपने पास join method. ये भी काफ़ी अच्छा मेथड है, काफ़ी बार इस्तेमाल करते हैं हम लोग इसका। फिर अपने पास यहाँ पे एक मेथड होता है रिप्लेस नाम से, काफ़ी सिंपल मेथड है। तो देखिए ये अपने पास एक स्ट्रिंग वैल्यू है। अब मान लीजिए कि यहाँ पर कुछ जो करेक्टर्स हैं उसको रिप्लेस करना है। सपोज यहाँ पे जो टी है उसको रिप्लेस करना है किसी और से, तो यहाँ पे देखिए सिंपल है ए डॉट रिप्लेस और टी को रिप्लेस करना है एक्स जी से, तो मैंने यहाँ पे एक्स जी लिख दिया हुआ है। तो अब यहाँ पे जो वैल्यू आया हुआ है उसको आप वापस से देखेंगे तो यहाँ पे जो टी था उसके जगह पे यहाँ पे एक्स जी दिखाई दे रहा है। देखिए जहाँ पर भी टी दिखेगा वहाँ पे दिख जाएगा एक्स जी। तो ये हो गया हमारे पास replace method, ठीक है। और देखिए कभी-कभी आपको यहाँ पे स्लैश एन दिखता है, तो स्लैश एन का मतलब क्या होता है, जैसे यहाँ पे देखिए इस जो एम दिया गया है स्ट्रिंग वैल्यू, यहाँ पे स्लैश एन लिखा गया, तो स्लैश एन का मतलब होता है न्यू लाइन। तो जब भी मैं यहाँ पे देखो एम को प्रिंट किया है तो डिफाइन अ लिस्ट, और इसको कैसे उसने प्रिंट किया हुआ है, नए लाइन पे ले गया। देखिए वहाँ पे लाइन ब्रेक हो गया है, तो यहाँ से कंटिन्यू नहीं हुआ, नए लाइन से कंटिन्यू हुआ। तो slash N back slash N है, ध्यान रखना, बैक स्लैश एन का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है न्यू लाइन। तो काफ़ी बार आपको देखने को मिलेगा, तो आप इसमें कंफ्यूज नहीं होना, ये सिंपल सा मतलब होता है इसका न्यू लाइन। और भी देखेंगे स्ट्रिंग के अंदर और भी यहाँ पे मेथड होता है। अभी हम लोग सारे मेथड के बारे में यहाँ पे बात नहीं कर सकते, ऑफकोर्स काफ़ी बहुत सारे मेथड्स हैं यहाँ पे। अभी जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट मेथड था, जो आसान मेथड था, मैंने उसके बारे में बात किया है। तो जब भी आप स्ट्रिंग के साथ में काम कर रहे हैं, जब भी आप स्ट्रिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपके दिमाग में हर समय बात होना चाहिए कि स्ट्रिंग क्या होता है, एक ऑब्जेक्ट होता है, ठीक ना। उसके अंदर कुछ मेथड्स हैं जो हमारे लिए यूजफुल हो सकते हैं। हर समय आप बात आप दिमाग में रखेंगे तो आपका जो काम है वो काफ़ी आसानी के साथ में हो जाएगा।
इसी के साथ में हम लोग ये वीडियो ख़त्म करते हैं। आपसे मिलते हैं अगले लेसन में। सीखते रहिए, मस्त रहिए।